अरे यार ये Bed Lamp का क्या ऑप्शन दे रखा है? T800 Ultra smart watch में भी है, T900 Ultra smart watch में भी है। जो उस SMART WATCH लेते हैं उस SMART WATCH में Bed Lamp का ऑप्शन रहता है, पर इसे ऑन करने से आखिर होगा क्या या ऑफ करने से आखिर होगा क्या इस SMART WATCH में? So hello friends, welcome to today's channel smartwatchclub। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मेरे पास यहाँ पर है T900 Ultra smart watch और इस ये SMART WATCH फ्रेंड्स या T800 रहे या T900 Ultra smart watch रहे, तो दोनों ही SMART WATCHES में आप लोग को एक सेटिंग्स देखने को मिलते हैं। वो कौन सा सेटिंग्स है? वो आप लोग का ये वाला सेटिंग्स है, जिसमें कि आप लोग का यहाँ पर रहता है Bed Lamp का एक ऑप्शन दिया रहता है। तो चलिए सेटिंग्स ऊपर क्लिक करते हैं। यहाँ पर आप लोग का Bed Lamp का ऑप्शन दिया रहता है। अब आप लोग को बहुत सारे लोग यहाँ पर रहते हैं, क्या है कि उसे समझ में नहीं आता है कि Bed Lamp का ऑप्शन आखिर में है क्या चीज़, इसे ऑन रखा जाए या फिर इसे ऑफ ही छोड़ दिया जाए। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन वाले बटन को दबाकर उस ऑल पर सेलेक्ट कर देना ताकि मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर करना क्या है, आप लोग यहाँ पर Bed Lamp का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। वो ऑप्शन क्या है आप लोग वहाँ पर जानो कि जो रहता है Bed Lamp का ऑप्शन क्यों दिए रहते हैं SMART WATCHES में। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं, अगर आप लोग को Bed Lamp का ऑप्शन यूज़ करना है तो उससे पहले आप लोग को SMART WATCH है इसके यहाँ पर जो है पूरी तरीके से SMART WATCH को यहाँ पर चार्ज कर लेना होगा। अगर आप लोग का SMART WATCH का बैटरी बैकअप बहुत अच्छा है तो ही आप लोग इस Bed Lamp को यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज नहीं कर सकते हो। अब आखिर में ऐसा है क्या ये Bed Lamp इसे ऑन करने से यहाँ होगा क्या, तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि इसे ऑन करने से आप लोग का यहाँ पर क्या क्या SMART WATCHES में देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देखो, चलिए Bed Lamp के सेटिंग ऑन करने के लिए सेट मोड के ऊपर क्लिक करना होगा, ऊपर की तरफ दो बार हम लोग को स्वाइप करना होगा एंड then आप लोग देख सकते हो ये रहा हमारा Bed Lamp। अब ये Bed Lamp में होता क्या है, तो यहाँ पर देख सकते हो ये है Bed Lamp, जिसमें आप लोग का लैंप का यानी कि एक तरीका बल्ब का आप लोग का पिक्चर बना रहता है। अब ये Bed Lamp का यहाँ पर वर्क क्या है, चलिए अब हम लोग यहाँ पे जानते हैं। सिंपली हम इसे यहाँ पे ऑन कर लेते हैं। आप लोग यहाँ पे सोच रहे हो कि इसे ऑन करना है या ऑफ करना है, तो हम लोग आप लोग को दिखाते हैं कि इसे ऑन रखना चाहिए या फिर ऑफ रखना चाहिए। अगर आप लोग इसे ऑन करते हो तो आप लोग का होगा क्या, चलिए पहले हम आप लोग यहाँ पर करना क्या, SMART WATCH को हम लोग यहाँ पर ऑफ कर लेना होगा। आप, आप लोग सोच रहे हो कि भाई ये क्या हो गया, SMART WATCH बंद क्यों कर दिया आपने। अब आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखो तो ही समझ पाओगे। आधा दूर देखे हुए आप लोग 50 सेकंड वीडियो को देखते हो, उसके बाद चले जाते हो, ना तो आप लोग सब्सक्राइब करते हो और ना तो वीडियो को लाइक करते हो। ऐसे तो फ्रेंड्स नहीं चलने वाला है। आप, आप लोग यहाँ पर लास्ट तक देखो। अब आप लोग को करना क्या है, सिंपल इस SMART WATCH का यहाँ पर चार्जर लेके आ जाना है। देख सकते हैं वायरलेस चार्जिंग है। अब आप लोग सिंपली इसे चार्ज में लगा दो।
अब भाई बोल रहे हो ये क्या बात हो गया, इसलिए तो SMART WATCH चार्ज हो रहा है, आपका बैटरी लो हो गया उसीलिए SMART WATCH को यहाँ पर चार्ज कर लो। पर ऐसा बात नहीं है, आप लोग रुक जाओ, इस वीडियो को देखो मैं क्यों SMART WATCH में चार्ज नहीं लगी। मेरा SMART WATCH चार्ज था, यही है फ्रेंड्स Bed Lamp का ऑप्शन। आप लोग शौक हो गए होंगे, ये तो आप लोग डेली लगाते हो चार्ज अपने SMART WATCH T800 या T900 Ultra smart watch को। जब भी आप लोग का चार्ज खत्म होता है तो आप लोग SMART WATCH को चार्ज लगाते ही हो। आप लोग वहाँ पर जो है गौर नहीं किया होगा, वो यह चीज़ है कि ये जो आप लोग का यहाँ पर स्क्रीन आता है यही आप लोग का जो है Bed Lamp है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, यही आप लोग का Bed Lamp रहता है। अब मैं आप लोग को दिखाता हूँ Bed Lamp का ऑप्शन को ऑफ करके। अब देखना जैसे मैं Bed Lamp option को यहाँ पर ऑफ करूँगा तो आप लोग को यहाँ पर क्या देखने को मिलते हैं। चल Bed Lamp का ऑप्शन को हम लोग ऑफ कर देते हैं। ऑफ करने के बाद हम लोग SMART WATCH को यहाँ पर ऑफ कर लेते हैं। अभी देखो चार्ज है यहाँ पर हमारा SMART WATCH, एंड उसके बाद हम लोग चार्ज में लगाते हैं। अब देखो चार्ज में लगाने के बाद यहाँ पर देखना ये जो SMART WATCH है यहाँ पर देख सकते हो, ये टाइम जो है आप लोग का यहाँ पर ऑटोमेटिक से ये ऑफ हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर Bed Lamp ऑन नहीं है। और फ्रेंड्स ऊपर से यहाँ पर देखो, एक मिनट फ्रेंड्स मैं दिखा देना चाहता हूँ ये क्यों नहीं ऑफ है, क्योंकि मैंने यहाँ पर टाइम लगा कर रखा था। तो चलिए हम लोग पहले यहाँ पर बैक लाइट टाइम इसका हटा देते हैं। मैंने यहाँ पर देख सकते हो एक मिनट यहाँ पर लगा कर रखा था, यहाँ पर पाँच सेकेंड करा था बैक लाइट टाइम, उसीलिए यहाँ पर ये ऑफ नहीं हो पा रहा था। चलिए हम लोग SMART WATCH को ऑफ कर लेते हैं। ऑफ करने के बाद यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर किया क्या है, बैक लाइट सॉरी फ्रेंड्स ये जो रहता है Bed Lamp उसे मैंने ऑफ कर दिया। अब आप लोग देखो मैं इसे यहाँ पर चार्ज में लगाता हूँ, ये हमारे SMART WATCH अभी हो गया ऑन। ऑन होने के बाद अब यहाँ पर देखना ये जो SMART WATCH है तुरंत यहाँ पर ऑफ हो गया। अब मैं आप लोग को फिर से दिखा देता हूँ, यहाँ पर जो है ये SMART WATCH यहाँ पर फिर से मैंने ऑन किया। अब देखना ये जो SMART WATCH अभी डायरेक्ट यहाँ पर ऑफ हो जाएगा, यहाँ पर चार्ज लगा हुआ ही है, ऑफ हो गया। अब मैं आप लोग को दिखाता हूँ इसी पाँच सेकेंड का लगा हुआ बैकलाइट टाइम आप लोग देख सकते हो, फाइव सेकेंड का यहाँ पर लगा हुआ। अब आप लोग यहाँ पर देखो Bed Lamp को यहाँ पर ऑन करता हूँ। अब हम लोग इसे चार्ज में लगाते हैं। ऐसे भी हम लोग यहाँ पर चार्ज में लगा सकते हैं, पर मैं आप लोग को यहाँ पर दिखाता हूँ ऑफ करके यहाँ पर। तो यहाँ पर देखो चार्ज मैंने लगा दिया, अब ये ऑफ ही नहीं होगा, ये ऑफ नहीं होने वाला क्योंकि मैंने जो है इस SMART WATCH का Bed Lamp वाला ऑप्शन को कर दिया है ऑन। अब ऑन तो हो गया Bed Lamp, अब यहाँ से आप लोग का ऑफ ही नहीं होगा। अब आप लोग तो समझ गए Bed Lamp का ऑप्शन ये है। अब ये काम कहाँ पर आता है, अब ये आप समझो कि जो रहता है आप लोग का स्क्रीन, ये Bed Lamp का ये काम कहाँ पर आता है, इससे आप लोग को यहाँ पर क्या-क्या हो सकते हैं स्मार्ट वॉचेस के अंदर। तो चलिए हम लोग पहले बात जानते हैं कि आप लोग को ये जो रहता है Bed Lamp का ऑप्शन, ये आप लोग का यहाँ पर कहाँ पर यूज़ होता है। तो जैसे आप लोग बेड पे हो, आप लोग को पास यहाँ पर जो है SMART WATCH हाथ में नहीं है, आप लोगों ने SMART WATCH को चार्ज में लगा दिया। अब आप लोग SMART WATCH को चार्ज में लगाए तो वहाँ पर Bed Lamp आप लोग अगर आप लोग का ऑफ होगा तो ये जो रहता है आप लोग का ऑफ हो जाएगा।
तो जैसे आप लोग का Bed Lamp यहाँ पर ऑफ होगा, जैसे आप लोग यहाँ पर चार्ज में लगाए SMARTWATCH, ये तो आप लोग का यहाँ पर ऑफ हो जाएगा। तो अगर आप लोग का यहाँ पर ऑन रहेगा Bed Lamp तो ये जो रहता है आप लोग का इस तरीके का चार्जिंग, तो ये ऑफ नहीं होने वाला। इससे आप होगा क्या कि आप लोग यहाँ पर टाइम देख सकते हो, आप लोग बेड पे ही बैठे हो, आप लोग यहाँ पर जो अपने SMARTWATCH में टाइम देख सकते हो कि हमारे SMARTWATCH में कितना टाइम यहाँ पर हो रहा है। अगर आप लोग का Bed Lamp ऑन होगा तो आप लोग यहाँ पर टाइम देख सकते हो। ये जब तक आप लोग का चार्ज नहीं हो जाता पूरी तरीके से तब पर आप लोग का यहाँ पर ऑन ही रहेगा। अब दूसरा बात आप लोग जानो कि इसे ऑन रखना चाहिए या नहीं। अगर आप लोग इसे ऑन रखते हो, पहली बात ऑन रखने के साथ आप लोग का होगा क्या कि आप लोग का स्क्रीन ये ऑन है, स्क्रीन ऑन है, ऑन होने के बावजूद यहाँ पर होगा क्या कि आप लोग का स्क्रीन यहाँ पर हीट होने लगता है। जैसे ये जो SMARTWATCH है T800 ले लीजिए या T900 Ultra ले लीजिए, अगर आप इसे यहाँ पर चार्ज करते हो दोनों स्मार्ट वॉचेस को, आप लोग का होता क्या होगा, चार्ज जब कर रहे होगा अपने SMARTWATCH को, वहाँ पर ये SMARTWATCH हीट होता है। बहुत लोगों का कमेंट भी आया था, भाई मैं SMARTWATCH को चार्ज कर रहा हूँ तो यहाँ पर जो ये SMARTWATCH चार्ज हो रहा है तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है और बहुत ज़्यादा यहाँ पर जो है चार्ज हो ही नहीं पा रहा है। अब आप लोग यहाँ पर करना क्या, सिंपल, अगर आप लोग चाहते हो इसे ऑन करना, ऑन करोगे तो यहाँ पर दो चीज़ हो सकता है, तो आप लोग का यहाँ पर स्क्रीन आप लोग का डैमेज हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर आप लोग का इस तरीके से ये Bed Lamp अगर ऑन करोगे तो ये ऑन ही होने वाला है, आप लोग का ऑफ नहीं होगा। अगर आप लोग का फुल चार्ज भी हो जाएगा, यहाँ पर देख सकते हो ये चार्जिंग इंडिकेटर है, अगर आप लोग का फुल चार्ज भी हो जाता है SMARTWATCH तो यहाँ पर ये ऑफ नहीं होने वाला है। इससे तो आप लोग का बैटरी पर भी यहाँ पर असर पड़ने वाला है, क्योंकि आप लोग का स्क्रीन हर वक्त यहाँ पर ऑन ही रह रहा है, एंड देन आप लोग का स्क्रीन पर भी असर पड़ेगा, जिससे होगा क्या कि आप लोग का ये जो रहता है SMARTWATCH, चाहे T800 रहे चाहे 900 रहे, आप लोग का SMARTWATCH हैंग होने का भी यहाँ पर चांसेस बन जाते हैं, क्योंकि आप लोग का यहाँ पर जो SMARTWATCH एक तो चार्ज में लगा हुआ है। पहली बात तो जानो, अगर जो चीज़ चार्ज में लगाते हो उसे आप लोग को चार्ज में लगाने के दौरान आप लोग को यूज़ नहीं करना चाहिए, चाहे स्मार्टफोन हो चाहे स्मार्ट वॉचेज हो। आप लोग यहाँ पर देखो इस तरीके से आप लोग का Bed Lamp option ऑन रहेगा, देन यहाँ पर चार्ज हो रहा है, आप लोग का SMARTWATCH हीट भी हो रहा है, इससे तो आप लोग का SMARTWATCH ही ख़राब हो सकता है, इसीलिए आप लोग को इसे ऑन करके नहीं रखना। अब आप लोग कई लोग सोचे होंगे इसे ऑन ही नहीं करके रखना है तो ये दे, दे क्यों रखा है यहाँ पर ऑप्शन। अरे भाई इसीलिए दे के रखा है, अगर आप लोग कोई वर्क कर रहे हो तो आप लोग इसे ऑन कर सकते हो। जैसे आप लोग को यहाँ पर टाइम नहीं देखना है, चार्ज में लगा हुआ तो आप लोग कुछ देर के लिए यहाँ पर टाइम देख सकते हो। ये नहीं कि आप लोग दो घंटा चार घंटा and twenty four hours smart watch charge में ही लगा कर रखो और आप लोग का SMARTWATCH इस तरीके से टाइम दिखाते जा रहा है। इसका भी फ्रेंड टाइम बढ़ जाएगा तुरंत भर में, इसीलिए आप लोग को यहाँ पर ऑन करके SMARTWATCH को नहीं रखना है Bed Lamp का ऑप्शन। अगर आप लोग को जब मन चाहे आप लोग कर सकते हो, पर आप लोग आधे घंटा एक घंटा के लिए आप लोग इसे ऑन करके जब आप लोग चार्ज में लगाओ तभी रखो। अगर आप लोग का हीट हो रहा है चार्ज में लगाने के दौरान तो आप लोग इसे ऑफ कर दो, इससे आप लोग का यहाँ पर बैटरी भी यहाँ पर ख़राब हो सकता है। तो आशा करते हैं फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर समझ गए होंगे कि जो रहता है Bed Lamp का ऑप्शन किसमें आप लोग का यहाँ पर यूज़ आता है, हमें ऑन रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए, और Bed Lamp ऑन होने से यहाँ पर क्या होता है। जैसे आप लोग का Bed Lamp ऑन रहेगा तो आप लोग का जब चार्ज लगाते हो तो आप लोग का यहाँ पर चार्जिंग इंडिकेटर एंड आप लोग का टाइम वहाँ पर शो करते रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching और please like and subscribe and share with friends.